यदा यदा ही धर्मस्य प्लानि रुभवति भारत अध्यु उस्थानम धर्मस्य तदात्मानम सुझाम्यः ये घीतों में किसको याद करते हैं किसको पुकारते हैं कि आकर करके जूत जगा जा आकर करके अंधिकार ये पर्मात्मा के तरफी को पुकारते हैं तो इसे सिद्ध होता है कि हमारी अंधिकार मिटाने वाला एक है इसलिए उनको याद करते हैं कि अंधिकार मिटा आकर और उसने भी काहा है सर्वश शाष्ट रश्रो मरि गीता उसमें भी भवान के वर्ष्ण्स है कि यदा यदा है धरमस्य जिलानिर भवती भारत है कि जब जब धरम होता है तब तब मैं आकर करके अधरम नाश और धर्म इस्थापना अत्वा अंधिकार नाश और रोशनी आकर के देता हुँ जिससे मनिश सदा सुखी बने हैं। तो ये भववान ने भी दावा रखिया कि मैं आकर के करता हुँ और मनिश भी तो उसकोई पुकारती हैं कि तुम आ अभी, तेरा काम है अभी, मनिश सब कुछ करके ठक गए, वो करते-करते मनशों का प्रियतन उसकी जो result है, वो तो आज हमारी दुनिया हम देख रहे हैं, मनशों के प्रियतन नहीं, जो संसार बनाया हैं, कोशिश करते आए हैं, कि कोशिश की जो result है, वो तो अपने अनभव में हैं, सामने कोई छिपी वी तो सामने हैं, कि मनशों ने संसार कोशिश तो रखी हैं सब में, देखो संसार में कितने प्रियतन हैं, चाहे संसारी पधार्थों के भी अनेक प्रियतन हैं, आज देखो सायंस, ये संसारी पधार्थों की इंवेंशन हैं, तो देखो उनमें भी दुनिया कितनी उची जा रही ह और कितना आज देखे सूरिय चान बड़े कोशिश है कि मनश के लाइफ को कहा कुछ सुखकी कुछा मिल जाए। पीछे उधर जाकर के आप लाक लेकर के बैठें। चाहे इधर उनका कुछ मिले हैं। बिचारे कोशिश करते हैं कि क्या है। परंतु इनी सभी संसारी पधातों की इतनी भी आगे बुद्धी जाते। और इश्वरी मार्ग के भी अनेकानेक मार्ग है। और कई सब को सिशेवेद, शास्र, ग्रंथ, पुरान, गुरू, महात्मा, पंडित, आचारे, आधी-आधिया, महामंदले, इश्वर, आधी-आधि, देखो कितने-कितने सब है। यह सब उपस्तत है, लेकिन इतने सब होते भी, और संसार इक इतनी स्पीड है, पधासों की यह सब बातें आगे जाते भी, लेकन हमारी लाइफ तो देखो, लाइफ को अगर ऐसे कहें कि हम निचे ही गिरते जा रही है। तो यह मालुम करता है कि हमारे लाइफ की जो चीज है, पूरन सुख शानती की, वो कोई और देने वाला है। वो कौन देने वाला हैं, इसलिए देखो इसको पुकारते हैं, कि अभी तुँ आ, और तुँ उस चीज की रोशनी दे, कि हमारे लाइफ को, हमारे सुख के जो साध्धन है, वो हमें कैसे प्रापत होंगा। आज क्या नहीं मनश कर बैठे हैं, कितनी इंवेंशन्स हैं, देखो सब कुछा करते हैं, लेकर आज पिर भी देखो, अपना ही भारता, आज अन के लिए, आज सब चीजों के लिए, मौता या निया, दिन अब दिन सब जितना बिचारे कोशिश करते हैं, इधर संख्या बर सब पूरा करना, सब कितनी मुसीबते खड़ी हो गई हैं, आज दुनिया के सामने, और ये सबी बाते होती चली आई हैं, और चलती जा रही हैं, और भी आगी हैं, तो देखो मनश की कोशिश से हमारी लाइफ की अगर देखें, तो लाइफ और य अशान और दुख के नीच इसलिए वो लाइफ की चीज, कहते हैं, लाइफ दाता, जीवन दाता, परमात्मा है, तो जो जीवन दाता है, वो ही तो हमको अपने जीवन का पुरा-पुरा भेद भी समझाएंगा, और जीवन के साधन तुमको कैसे प्रापत होवे, उसका क्या तर्कीब है, वो समझा सकत है, इसलिए बाप कहते हैं, कि इन चीज की देने वाला भी मैं हूँ, समझाने वाला, क्योंकि समझ उसे देता हूँ, ऐसे नहीं ऐसा ऐसा दे दूँगा, नहीं ऐसा नहीं है, कि तुम्हें है, समझ दूँगा, उसी समझ से चलना है तुमको, फिर चल करके अपने कर्म उच आज कर्म भृष्ट है दुनिया, तो दुनिया की result देखो, कारण यह है कि दुनिया आज कर्म भृष्ट है, कर्म की स्रेष्टा का पता नहीं है दुनिया को, कि कर्म हमारे स्रेष्ट कैसे हो, वो आज हमारा आचरन, आज हमारा कर्म, आज हमारी जीवन वो जो है, वो भृष् ये तो खोजना है ये तो सब चीजे खूब चली जा रही है आगे आगे इसलिए मनश समझते हैं आज मनश की बुद्धी बहुत बड़ी है तो ये सबी चीजें हैं जिसको समझना है कि हमारी वो उचाई जो है न वो जीवन की तो रही नहीं है तो इसमें तो भले बहुत कैते हैं इसकी रोशनी ये अंधिकार है कि हमारे कर्मों में कौन सी गल्ती है क्या हम गलत करम करते हैं जिसका नतीजा हम चाहते तो कुछ और है लेकिन मिल कुछ और रहा है यानि दुख हो रशान्ती इसलिए हमारे कर्मों में कौन सी गल्ती है जिस गल्ती से हम दुख भड़े ही है यह तो परम्परा से चले आया है , बहुट काल से यहे चीज़े हैं , यह तो बहुत काल से है चीज इस OUR कहिती है !! इनका पूरा पता होना चाहिए तो मुझे हमार सो याद करते हैं , तो भी आस्यक्त है कि तुहने तुमारे पास है उसकी light, उसकी रोष्णी, उसकी knowledge, तुम्हारे पाशिरे उसको कहते है knowledgeful, क्योंकि काई का knowledgeful है वो हमारे कर्म गत्नी का, कैसे बनाओ, उसके लिए तुमको मेरा knowledge चाहिए और मेरा बल चाहिए, मेरे बल के बिना, तुम्हारे कर्म जो है न, वो स्रेश्ट नहीं हो सकेंगे, इ वो तो समझते हैं, जैसे कामन कहीं और आश्रम है, कहीं संस्थाए हैं, वो तो संस्थाए आश्रम तो बहुत काल से चली है, ये संस्था अभी परमात्माने, इसको संस्था नाम न कहें तो अच्छा है, यूँकि संस्था नाम कहें से वो समझते हैं, जैसे दूसरी भी संस करके यह knowledge परमात्मा की वो दी जा रही है तो वो बैर करके अभी रोशनी दे रहा है वो काया यदा यदा है जब जब अधरम होता है तब मैं आता हूँ तो अभी वो आएए। वो आकर करके अभी यह रुशनी हम सब बच्चों को हम उनकी संतान है थो संतान मुझ गए है और दुखी हो गए हैं तो भाब को तरस पढ़ेंगा तो अभी कहते हैं कि जब दुखी ऐसे होते हैं सब नहीं आता तो अभी आए हैं और आकर करके यह इसने college खोला है college को विद्याले को उनिवर्सिटी को स्कूल को जो कुछ को hospital को जो भी को यह hospital है निरोगी बनाने की सदा के लिए whatever healthy वो hospital नहीं हाँ जो हो को नितरा कि दूरा रही जाती है तो मैं यह तो जाए शुचा को किय ढो जितनी जो मा ना एजने हुझे जुचा है को फित्य है क शुचे कर दूब भड़ न रोग हो, न डाक्टर्स हो, न हास्पिटर्स हो, न चोड़ी हो, न चकारी हो, तो फिर हमारे लिए न कोट होंगी, न जज़ होंगा, न वकीर होंगा, काईगे लिए होने चाहिए, चोड़ी न होने चाहिए, तो ये चीज़ें कोई जरूरी तो नहीं है, इसलिए बाप कहत सबस् regardless of such a oh वह हुभायाब सबस्क्राइन कि तुमारा स्रीर कंट्रोल नहीं है जब ताइम हुआ बाहceks भी तुमारे पास बल हो लेकर тем आज कहाथ है वो ? मरो tu हो दो रोगि बनो तो रोगि बनो मप बेवस है ? तो बाप सेथ है कि तेखो तुमारी life है, पर तुमारी life control में नहीं है, life तुमारी, लेकि life में तुम बेवस हो, जो कुछ होए तुम कुछ नहीं कर सकता है, बहले कोई दनवान होगा, बीमार पढ़ेंगा, करके तुरा इलाज करेंगा, फिर भी कुछ ऐसा करम कहा है, कुछ उसे बनता नहीं है तो क्या करेंगा, कहेंगा, हाई तकदी, हाई खिसमत, हाई करम, बस ऐसा कह करके बैठेंगा, और क्या कहेंगा, पर तुम नहीं, हमारी life के करम की जो power थी, जिसको spiritual power कहा जाता था, और जिसी के नाम से ये भारत में प्राचीन नाम है नि, प्राचीन योग का, और प्राची उसे बने शकी life उची बनी थी, इसलिए ज्यान और योग का नाम है, जिसी नाम को लेकर करके, बहुतों ने ब्रैटा करके, ज्यान के कहीं पुस्तक बनाए हैं, शास्त्र बनाए हैं, ग्रंत बनाए हैं, लेकिन वो तो शास्त्र ग्रंत ज्यान के नाम के उपर बनाए हैं, ज्ञान बड़ा उचा बड़ा उचा तो बड़े बड़े शास्र बना रखे हैं, बड़ी बड़ी चीजी, परन्तु वो practical चीज तो एक के पास है, नाम तो मशवूर हो गिया, ज्ञान और यो परन्तु वो दिया कुसमें, वो दिया परमात्माने, original ज्ञान, original knowledge जो है, वो पर करके सिखाई है ना, इसी के लिए मेरे सिख्षाकादे को शास्त्र यादगार है, पर तो वो यादगार है, वो पर जो मैं औरली समझाया, और जो original आकर के knowledge दी, वो तो knowledge मेरे पास है, इसलिए मैंने का है, कि यदा यदा, जब जब होता है धरख, तब तब मैं आता हूँ, मैं खुद आता हूँ, मैं आकर करके ये knowledge दे जाँ, क्योंकि वो knowledge मैं ही दे सकता हूँ, मेरी knowledge और कोई दे नहीं सकता है, मनश के द्वारा वो knowledge समझाई नहीं जा सकती है, इसलिए उसने अपनी दर्पार दिखलाई है, इसलिए भारत में ज्यान का और योग का ये सब नाम म जिसको पॉरेम देश वाले भी हा, सुनते हैं तो उनको योग की attraction होती है, कि वो भारत का प्राचीन योग कौन सा है, क्योंकि उसी से भारत अथवा दुन्या स्वर्ग बनी थी, जब भारत स्वर्ग था, तो दुन्या स्वर्ग थी, आज भारत नीचे है, तो सारी दुन्य इसलिए प्राचीन भारत का जो नाम है, उसी कारण नाम है, क्योंकि परमात्मा ने आकर करके इस दुन्या को स्वर्ग बनाया, तो अभी फिर से वो चीज बनने का, यह अभी college समझो, school समझो, यह है उनका, वो सिखाय रहे हैं, अभी उसमें तो आकर के सीखना पड़े, समझने की चीज नहीं है, यह तो आकर करके जैसे knowledge कोई भी school में बच्चा जाएंगा, तो ऐसे थोड़ी खाली lecture से आपड़ेंगा, ना उसको तो अची तरह से पढ़ना है, समझना है, ना अची तरह से study करना है, तो हरे एक उपर ध्यान दिया जाता है, तो यह भी इसी तरी के से school है, यह ऐसा नहीं है, भई हमारे बहुत आए बस सुनके चले गए, किसी ने सुना क्या धारन क्या, पता ही नहीं तरह यह एक एका पता निकालना पहुता है, यह हरे के समझा पर practical चलते हैं, उस पर अपने घर गरस्त में रह करके, वो धारना करते हैं, अपने कर्मों क स्रेष्ट रखते हैं, तो इस चीज के लिए, इस स्कूल की तरह से चाहिए, बाकी तो ऐसे नहीं है, ने काली बस आये, सत्संग आया, सुना, गया, कौन आये, कौन गये, बस उसी से तो कोई मतलब नहीं होता है, तो यह कोई कामन सत्संग नहीं है, यह है सत्त का, सत्त जो ह जोच है, वो सब untruth, यानि जूट सुनाने वाले, इसलिए कहते हैं, truth को वो जानता है, यथारत क्या है, what am I, यानि हम क्या है, God क्या है, यह हमारी सारी दुन्या का चकर कैसे चलता है, इन सब बातों की यथारत knowledge वो God के पास है, इसलिए ही का जाता है, God is truth, यानि truth को God जानता है, और कोई नहीं जान सकता, तो जो जानता है वो ही तो सुनाएंगा न, कि जानेगा वो सुनाएंगे मनुश, नहीं, जो जानेगा वो ही सुनाएं, इसलिए वो कहता है, नहीं आता है, तो अभी वो सुना रहे है, तो इस truth को सुनना है, और इस यथारत चीज़ों को अपन पास प्रैक्टिकल में लाकर करके और अपने को ऐसा लायक बनाना है तो उसके बनाने के लिए क्या करना है, कैसे करना वो सभी बातों को फिर डिटेल से समझना है उसके लिए चाहिए टाइं तो वो तो फिर आएंगे क्योंकि आज कुछ नएं भी आए होंगे संडे है तो नएं आते हैं तो ये सभी ख्याल में बाते दी जाती है कि ये समझने का है बाकि ऐसे नहीं है, काली गया दोवचन सुना, या दर्शन किया उससे काम हो जाता है, ये तो बहुत काल की आज लेता लिमिता हना सकिते होता दोवचन सेस्टा आए ही के लिए कुछ मिल भी जाए फिर वह तो है धनौन के लिए कुछ मिल भी जाए पिर अब्सक्रेंवानों की तरह तरह को घुच्छ भी नगी के लिए सबकंटे नगी और भी विचारों का तो दो धन, हैं नहीं मुष्किल हो गिया है तो ये तो सबी देख रहे हैं ने तो इसमें तो अशान्ती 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 आज धन्ना है तो भी अशान्ती है पुत्र है तो भी अशान्ती है लाइफ है तो भी अशान्ती है तो आज तो अशान्ती अशान्ती है सब अशान्ती के कारण हो गए है न वो हवारी जो एव सब बात एवर की चाहिए, इसमें हम सदा सुखी भी रहे, वो जो सुख की चीज है, उसी सभी बातों को समझना है वो कैसे, जो हमारे पूज़ देखता हैं थे, देखो उसी जमाने में ऐसा कोई था, धन था तो धन से पूरा सुख था, अब नाशी धन था, और जो हमको लाइ है तो भी दुख, मतलब दुखी है, क्यों है, तो ये कारण समझना है कि आज लाहित को क्या चाहिए, क्या खोई गई है चीज, कौन सी चीज की हमारे पास कमी है, जिसके आधार पे आज हमारा दुखी, दुख खरा है, तो वो हमारा कर्म भृष्ट, इसलिए इन सब का हम नहीं सकते हैं, जब हमारे पास कर्म की स्रेष्टा होता, तभी भोग सकेंगे, नहीं सृष्टा है नहीं तो किसी बले से भोगें, भोगेंगे नहीं, ओलता दुख मिलेंगा, तो ये सबी चीजे इन सब बातों को समझना है, और उसी स्रेष्ट कर्म करने के लिए अभी क्य करना है उसी का knowledge, उसी का ज्यान, इसलिए ज्यान का नाम मश्यफूर है, कहते हैं भारत का प्राचिन योग, भारत का ज्यान, कई तो समझते हैं क्या भारत में खा ली ये बाते हैं, करम अच्छा, फलाना, दूसरे देश तो देखो, खाते पीते हैं, eat and drink, be merry, फलाने फलाने, उसमें लगाता कि आँ बस अपना जीवन चला है, वो समझते हैं, पर तु नहीं, हमारा प्राचिन भारती जो है ना, इसका नाम क्यूं बाला है, इसलिए कि इसमें वो प्राचिन शक्ती थी, बहर्त था, लेकिन आज नहीं है, इसलिए कि ये भारत स्वर्ग था, तो दुन और मार, बहिया, अमेरिका है, फलाने, फलाने, वो कही ऐसे हिसाब लगाती है, पर तु नहीं, बले, तो भी उनके पास वो पीछ आफ माई, बले धन है, पुछो उन से लोग है, बीमारी है, ये है, वो है, क्या, ये सब अशाम्ती के कारण नहीं है, तो ऐसा नहीं है, पर तो इसमें प्राचिन जो बड़ था, ever healthy, ever wealthy, ever happy, वो तो वहां नहीं है, ने दूसरे देश हो गया, ये भारत की थी, लेकर भारत में भी आज नहीं है, था जरूर, ऐसे नहीं, बाकि ऐसे थो नहीं, लाइफ कोई हमारी ऐसी ही है, इसलिए बिचारे कहीं समझते हैं, शरीर में आना ही दुख है, तो आवे ही चूँ बैठे जाए हुआ, उनके पास हा, को इसलिए नहीं निचे, क्यूंकि उतरे ऐसमें आवे शरीर में और दुख पाए को उसमें शरीर में नावे, कि उनको उनको देखा ही दुख हगाए न, इनको ये पता नहीं है कि हमारा आत्मा भी पवत्र, सरीर भी पवद के साथ हमारी जनरेशन से जहाँ चली हुई है अर उसमें हम सदा सुखी थे तो यह पता न होने के कारण ना कि, हमारे light की stage कौन सी है हमारे light की status कौन सी है इन सब बातों के a man object का पूरा पता न होने के कारण बीचारे नो, वो सुना है नो भी सुना है कि यहां एक ऐसा कि भी विद्वान पर्डित आचारियों ने ऐसी बात सुना रखी आ है कि वही एक ऐसा भी को न है तो जांके वहां समा बैठेंगे, जोती जोत में पर जाएंगे पर निकलेंगे नहीं किसी ने सुना रहे हैं वो के यहां तो दुख है न उदर बैठे रहें नहीं हमारी generation से बहुत सुख की चली हुई है, लेकिन वो कैसे चली वो किस ने बनाई उसको देखो याद करते हैं इसलिए, तुम अभी आ वो रोशनी देख, अभी हम बहुत अंधिकार में आ गए हैं, जितने हम रोशनी में जा रहे हैं, देखो आज हमारी बुद्धी कितनी खुल गई हैं, तुम रोशनी और यह अंधिकार में, जितना जाते हैं उतनी destruction की चीज़ें बनती जाते हैं, आज है atomics powers, आज कितनी ये सब powers मनश के हैं, द्वारा ये सब, लेकिन वो मनश के ही नाश करने के लिए खड़ी हो गई हैं, मनश सुख के लिए बनाने के जाते है पर तुम बनता उसे उल्टा दुख है, इसको कहा जाता है विनास काले मिप्रीत मुद्धी, ये कहा बता है बड़ी मश और, तो जबी विनास काला आता है ना, तो मुद्धी से काम उल्टाई होता है, तो है सुख की चीज़ें, पर उसको काम, उसका उप्योग जो है ना, पर उल्टा ले आके, आज ये अटमिक पावर ये सब चीज़ें जो है, नहीं तो उनको सीधे तरीके से काम लगाए, तो ये सुख के साधन बन सकती है, पर तो उसकी बुद्धी उसी तरीके का काम नहीं करेंगी अभी, उनकी काम ये करेंगी कि उसे नास कैसे करेंगी, क्य अब जब प्रीत बुद्धी है, तो फिर देखो, उससे प्रीत बुद्धी, इसलिए कहते हैं, अभी मेरे से प्रीत रखो, अर्थात मेरे से योग रखो, प्रीत का कहो, या योग कहो, बात एक ही है, तो मेरे से प्रीत रखो, मेरे से योग रखो, तो फिर प्रीत से construction, अभी देखो इससे construction का काम, पृत-अबुधि शे कर आ रहे हैं, और ये पृत-बुधि से destruction, तो दोनों चाहिए, काम भी दोनों आवड है इस्ने विनाष स्थाप्ना कराता, तो construction और destruction. अभी दोनों तो इधर कहते हैं पृत-पृत रखोthat construction युथ नहीं, न्यू वर्ल्ड क्या और ऊधर रिखो फ्रीत बुद्धी तो डिस्ट्रक्शन उसे काम वो बुद्धी काम करेंगी तब धुनिया का यह प्राब्लम जी हो है सालेव होंगा अगर डिस्ट्रक्शन नहों तो काम कैसे हो है कि संख्या बढ़ती जा रही है, कि सब दुख बढ़ते जा रहे है, खाने के लिए नहीं आ जा, सब मुसीबते खड़ी हो जाए, यह बढ़ता रहेंगा, कैसा होंगा, अभी इसको कौन हल करे है, मनिस बिचारी ठक जाए, एक बिचारा गांधी कोशिश करते, गांधी चला ग इसकी वागे अभी मैंने हाथ में लिया है, कंट्रोल है, अभी मनिसा के कंट्रोल में आने की चीजे नहीं है, यह तो लड़ जगर आपस में आ, एक दम खत्व, इसलिए अभी मैंने पकरा है, तो मैं आकर कि अभी यह सेप्लिन कंस्ट्रक्शन की गुप तुरी से लगा रह क्योंकि अभी हमको कंट्रोल पकरना चाहिए, जब होते हैं, देखते हैं कि बच्चे आपस में हो जाते हैं, तो फिर बड़े खरे हो जाते हैं, अभी सबसे बरावो है, तो अभी हो आख कहते हैं, यदा, यदा, धर्मस्ट्य है, जब जब ऐसी अधरम का टाइम आपा, अश्रों में भी है, घुप्त का महता हु, इसलिए दान घुप्त, खलान घुप्त क्यों महता हु रखा है, विद्धक क क्यों को परमात्मा घुप्त आया हैं, इसमें काम के PHIL कवपतं के शुच क हो जब बनाना बड़े घुप्त त산ीच उधें, तो ये अभी उसका गप्त क चाहिएू अच्हा दो मिनिट सैलिज, सैलिज का मतलब है हम असलमें सैलेट्स हैं फिर टॉकी में आये हैं अब फिर अपने सैलेट्स देश को याद करो कॢ़िए आपि वहां चलना है पीछे फिर टौकी वाल्ड में आएंगे प्र दे प्यु Rs. आप ना है तो प्यूर प्यू पीचे आम तर ना सुखी होंगे, आच्छा हैुआ हैुआ है यह जीवन की नयाँ बहर में आ गए ने बीच में तो देखो, डौक्टरी नालेज, नालेज तो बहुत है ना, एक नालेज फोरी, वैसे तो हद के नालेज बहुत है। पर तो ये ज्यान जिसका नाम है ना, ज्यान नाम है, वैसे कामनार्थ है उसका समझ, ज्यान कामना समझ, पर तो समझ बहुत परकार्थी है, डौक्टरी, इंजिनेरी, पेरिस्टरी, हतरें की समझे हैं, लेकिन जिसके उपर है, ज्यान बिना अगर्थ नहीं है, वो कौन सी सम वो ये कि हमारे अपनी जीवन का पुरा ज्यान होना चाहिए था हमको अपने कर्मों का पुरा नौलेज, तो कर्म की नौलेज का उसको कहा हुआ है ज्यान, तो कर्म की गत्ती परमात्मा ही समझा सकता है, और कोई मनिश ने, क्यूंकि कर्म के गत्ती के चक्कर में है न, वो नह कर्म की गति को जानने वाला वो है, जो हमारे दुर्गति और सद्गति गति को जानता है, कि ये दुर्गति में कैसे आए, हम तो सब दुर्गति में आ गए हैं, लेकर हम दुर्गति वाले कैसे जान सकेंगे अपने को, या हमारे कर्म गति को, नहीं, हमारी कर्म गति को जो हम अब दुर्गती में आए हुए है उसको जानने वाला जो गती दुर्गती से उपर है, वो ही जान सकता है इसलिए उनको आगर के सम्झाना, उसी का नाम ज्ञान, इस चीज का है कि हम आपको अपने कर्मों का नौलेज मिलें जिसे हम अपने कर्मों को वह नौलेज पाकर करके कर्म बनाएं, जिस knowledge की फिर जो माईच प्रापत रहेंगी कर्मसरेश की उससे फिरम अपना प्रालवदूस करेंगी, जिससे फिरम को सब सुख मिलेंगा, अच्छा अब उसी knowledge की ये college है, समझा, मनिश को उच स्टेटर अथ्वा सदा सुख प्रापत करने की स्टेटर कैसे प्रापत हो, उसका ये college, अब उसमें जो पढ़ेंगा, वो स्टेटर पाएंगा, जो पढ़ेंगा नहीं, तो कैसा पाएंगा, तो परना है न, आकर के समझो,